क्या आप DUNKI ka matlab jante hain? DUNKI एक पंजाबी मुहावरा है जिसका अर्थ है एक स्थान से दूसरे स्थान पर कूदना। पंजाब में DUNKI फ़्लाइट का बिज़नेस किया जाता है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पंजाब में DUNKI फ़्लाइट का बिज़नेस फैला हुआ है। इलीगल रास्ते से मतलब DUNKI फ़्लाइट, गलत तरीके विदेश जाना। भारत के सबसे लोकप्रिय DUNKI रूट का पहला पड़ाव लैटिन अमेरिकी देश तक पहुँचना है। इक्वाडोर, बोलीविया और गुयाना जैसे देशों में भारतीय नागरिकों के लिए वीज़ा ऑन अराइवल है। ब्राज़ील और वेनेजुएला समेत कुछ अन्य देश भारतीयों को आसानी से पर्यटक वीज़ा दे देते हैं। कई भारतीय अमेरिका, ब्रिटेन और कनाडा जैसे देशों में जाने के लिए इस गलत तरीके का इस्तेमाल करते हैं। एक प्रवासी का रूट इस बात पर भी निर्भर करता है कि उसके एजेंट के किन देशों में लिंक हैं। यही वजह है कि अधिकांश एजेंट अपने ग्राहकों को लैटिन अमेरिकी देश में ले जाते हैं, फिर वहाँ से कोलंबिया ले जाते हैं। जो देश अमेरिकी से जितना करीब होता है, उसके लिए भारत से वीज़ा प्राप्त करना उतना ही मुश्किल होता है। रास्ते में पड़ता है एक खतरनाक जंगल। कोलंबिया से प्रवासी पनामा में प्रवेश करते हैं। दोनों देशों के बीच एक खतरनाक जंगल, डेरियन गैप है, जिसे प्रवासियों को पार करना होता है। उस जंगल में कई तरह के जोखिमों सामना करना पड़ता है। दरअसल कोलंबिया और पनामा के बीच एक बहुत बड़ा जंगल है। इस जंगल को पनामा का जंगल या डेरियन गैप कहते हैं। इस जंगल में नदियाँ और खतरनाक जानवर हैं। कई सौ किलोमीटर में फैले इस जंगल के रास्ते को कई दिनों तक पैदल चलकर पार करना होता है। इस दौरान खाना पानी के बगैर जानवरों के हमले, लुटेरों के हमले के कारण कई लोगों को मौत हो जाती है। कई बार जानवर लोगों को मार डालते हैं। इस कारण हर साल हजारों लोगों की मौत हो जाती है। कुछ लोग बॉर्डर तक पहुँचते हैं, लेकिन मेक्सिको या फिर अमेरिकी पुलिस द्वारा पकड़ लिए जाते हैं, जिसके बाद उन्हें वापस भारत भेज दिया जाता है। यही है DUNKI प्रोसेस, यानी डोंकी प्रोसेस। आपका डोंकी प्रोसेस के बारे में क्या सुझाव हैं? कमेंट में ज़रूर बताएँ।